वालों को बहाल करो। बहाल करो बहाल करो।
देश की सर्वोच्च अदालत ने बीएड डिग्री धारकों को प्राथमिक शिक्षक बनने की योग्यता से बाहर रखकर बड़ा झटका दिया है। कोर्ट के फैसले के बाद छात्र सरकार से अध्यादेश लाने की मजबूत मांग कर रहे हैं। छात्रों का कहना है कि सरकार को उनका भविष्य चौपट होने से बचाने के लिए ऐसा करना चाहिए। हाल में ही छात्रों की लगातार परीक्षाएं हैं, जिसके कारण वे बड़े आंदोलन की तरफ से चलकर अभी रणनीति और समूहों में कोर्ट के फैसले का विरोध कर रहे हैं। प्रयागराज में छात्र कोर्ट के इस फैसले का विरोध कर रहे हैं। छात्र जागरूकता अभियान चलाकर बड़े आंदोलन की तैयारी में जुटे हैं। प्रदर्शनकारी छात्र पंकज बताते हैं कि अभी अधिकतर छात्रों की परीक्षाएं हैं, इसलिए आंदोलन को मजबूत किया जा रहा है। अलग अलग जनपदों के छात्रों से लगातार बातचीत की जा रही है और जल्द ही प्रयागराज से लेकर लखनऊ तक बड़े आंदोलन किए जाएंगे। सरकार चाहे तो अध्यादेश लाकर कोर्ट के फैसले को बदल सकती है। प्रयागराज के सलोरी में कोर्ट के इस फैसले के विरोध कर रही छात्रा नेहा कहती है कि सवाल कोर्ट के फैसले का नहीं, हमारी जिंदगी का है। घर वालों ने पाई पाई जोड़कर हमें पढ़ाया और आज हमें कह दिया जाता है कि हम पात्र नहीं हैं। सरकार को अध्यादेश लाना चाहिए। दिल्ली सेवा से जुड़े फैसले को सरकार अध्यादेश के जरिए बदल सकती है, तो हमारे लिए भी सरकार को ऐसा कदम उठाना पड़ेगा। Supreme Court के फैसले से सोशल मीडिया पर बीएड बनाम बीटीसी की लड़ाई तेज हो गई है। बीएड के छात्रों को इस फैसले से झटका लगा है तो बीटीसी के छात्रों के लिए चुनौती थोड़ी से कम हुई है। बीएड को लेकर कोर्ट के फैसले से प्रभावित होने वाले अधिकतर छात्र ग्रामीण और मध्यम वर्गीय परिवारों से जुड़े हैं। ऐसे में छात्रों की चिंताएं इस बात को लेकर है कि उनके परिवार का क्या होगा। बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी के समय में ऐसे झटके छात्रों के हौसले को तोड़ने का कम कर सकते हैं।